उत्तराखंड के आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर उत्तराखंड क्रांति दल यूकेडी भी संगठन को मजबूत करने में जुट चुका है। यूकेडी का कहना है कि आगामी चुनावों में यूकेडी प्रदेश में भाजपा और कांग्रेस का विकल्प बनेगी। वहीं यूकेडी ने केंद्र और प्रदेश की बीजेपी सरकार की नीतियों पर भी निशाना साधा। Almora में मीडिया से मुखातिब होते हुए यूकेडी के वरिष्ठ नेता और संरक्षक Kashi Singh Ari ने कहा कि यूकेडी हमेशा से ही जनता के मुद्दों को लेकर लड़ाई लड़ते आए हैं। आगामी विधानसभा चुनावों में भी जनता के मुद्दे, शिक्षा, स्वास्थ्य, पलायन, स्थायी राजधानी गैरसैंण की लड़ाई को लेकर चुनावी मैदान में उतरेगी। उन्होंने कहा कि इस बार UKD 2022 के चुनावों में भाजपा कांग्रेस के अलावा एक सशक्त विकल्प के तौर पर उभरेगी।
देखिए, चुनाव की तैयारी करके ही हम हम तो आंदोलनकारी संगठन रहे हैं और जब तक हमारे मुद्दे, जनता के मुद्दे, चाहे वो स्वास्थ्य के हों, शिक्षा के हों, रोज़गार के हों, पलायन के हों, तमाम सारे मुद्दे हैं। गैरसैंण राजधानी का सवाल अभी भी प्रपंच की चपेट में है। <clears throat> तो जब तक ये मुद्दे सॉल्व नहीं होते, हम हम तो लड़ेंगे लड़ेंगे। वो उसी लड़ाई में हमारा चुनाव भी है, एक पड़ाव चुनाव भी है, उसकी भी तैयारी हम लोग करेंगे। ब्यूरोक्रेसी तो हमारे प्रदेश में तो है ही है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि प्रदेश में राजनीतिक नेतृत्व तो शून्य है और जो भी कर रहे हैं ब्यूरोक्रेट्स कर रहे हैं, ब्यूरोक्रेट्स चला रहे हैं। और केंद्र में भी जो अभी आप देखिए, हमारे यहाँ आपने देखा केवल कुछ जो उपदेशक होता है बाबा लोग, उस तरह से भाषण दे के प्रधानमंत्री चले जाते हैं, लेकिन बाकी सारी जो बातें हैं वो जो तय करते हैं वो ब्यूरोक्रेसी तय कर रही है, जो एसओपी तय कर रही है ब्यूरोक्रेसी तय कर रही है, जो नियम बना रही है ब्यूरोक्रेसी तय कर रही है। उनको मॉनिटर करना या उनका इम्प्लीमेंटेशन सही ढंग से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जनता को कोई परेशानी हो, हो रही कि नहीं हो रही, इसको देखने की जिम्मेदारी की, राजनीतिक नेतृत्व की है। आप देखेंगे कि राजनीतिक राजनीतिक नेतृत्व बिल्कुल नेपथ्य में है।
वहीं उन्होंने वर्तमान की प्रदेश और केंद्र की बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि ये सरकार कुशासन को बढ़ावा दे रही है, जनता परेशान है, लेकिन राजनीतिक नेतृत्व को उनकी कोई सुध नहीं। आज नीचे से लेकर ऊपर तक ब्यूरोक्रेसी हावी की गई। इस सरकार में सारे निर्णय, नियम कानून ब्यूरोक्रेसी द्वारा जनता पर थोपे जा रहे हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए Almora से निर्मल उप्रेती की रिपोर्ट।